बिस्मिल्ला रहमान रहीं, अस्सालाम वालेकुम, वेलकम बेक टू माई चैनल, आज का जो हमारा टापिक है, आउटो चेक एंटी एंड एंड एक्टिव टेक्स पेयर लिस्ट, इससे ही हमें अडवांटेज होगा, वेदर हम फाइलर हैं के नहीं हैं, तो इसको हम डिटेल से देख लेते हैं, सबसे पहले हम जाके FBR की वेबसाइट खोलेंगे, वो कुछ इस तरह है, e.fbr.gov.pk, इंटर किया इसको, यहीं फेडरल बोर्ड अफ रेवेन्यू, FBR की वेबसाइट हमारे सामने आ गई है, इसमें हम जाएंगे सर्च टेक्स पेयर में, तो सबसे पहले हम देखेंगे, NTN Inquiry, मैंने इसको क्लिक किया, तो यह वाली साइट ओपन हो गई है, इसमें हम जाके चेक करेंगे, आप देख सकते हैं, इसको मैंने क्लिक किया, तो यह है, टेक्स प्रोफाइल Inquiry, इसमें आप देख सकते हैं, कि आप कौन सा पेरामीटर सेलेक करना इस वक्त हमें अपना NTN नमबर, नेशनल टेक्स नमबर चाहिए, तो हम CNAC को सेलेक्ट करेंगे, अपना ID कार नमबर डालेंगे, विदाउट डेशेज, डेशेज के बगएर, आटी कार नमबर डालने के बाद, यह जो लिखा हुए, इसको हम S, यह जो लिखा हुए, इसको ह मैसेज लिखेंगे, यहाँ पर, उसके बाद हम वेरिफाई करेंगे, यह जी टेक्स प्रोफाइल इंक्वेरी, यह आपकी ओपन होगी है, आपका रिजिस्टेशन नमबर आ गया, यह जो रेफरेंस नमबर है, बिसिकली डैट इस दा, नेशनल टेक्स नमबर, एंटी एंड नमबर, रिजिस्टर फार सेल टेक्स, नो, नेम आ गया, एंटेग्री आ गई, इसके बाद आपके एमेल अड्रेस, सेलफून नमबर और अड्रेस भी आ गयी है, सो इस दिस दावे, वेर हाव तो चेक यूर अंटी एंट नमबर, इंद नेच्स टेप इस अमने चेक करना है कि whether हम फाइलर हैं के नहीं है जो हमारा नाम active text पे लिस्ट में है के नहीं है उसके लिए हम जाएंगे active text पे लिस्ट इसको मैंने क्लिक किया यह site open होगी है अगेन हमारा पास parameter है वेदर ntn नंबर आप select करना चाहें या cnac नंबर तो जोंस आप select ने मैं cnac नंबर अपने लिखता हूँ cnac नंबर इंटर विदाउट डेश इस और डेट लिखूंगा मैंने कब का देखना है कि तो इसके लिए मैंने आप मैं अजब स्पोर्ज आज की अज़ की अज़ की देट इस लग कर लेता हूं इसके बाद अगेन दसें लेटर जो लिखे रहें इसको मैं लिख लेता हूं एद उसके बाद हम वेरिफए करेंगे वेरिफिकेशन पासेश इस इन प्राग्रेस तो यह आप देख सकते हैं एक्टिव टेक्स पेर लिस्ट इनकम टेक्स इस इस इन नमबर नेम बिजिनस नेम फाइल इन फाइल इन फाइल इस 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 अधिव इस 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 के लागर एक और तरीका भी है अगर आप चेक करना चाहिए आपके अगर आपके बास इंटरेटी नहीं है तो आप इस को इस तरह से भी चैक कर सकते हैं अपने मुबाइल में SMS करेंगे ATL space उसके बाद अपना ID का नमबर और उसको send करेंगे double 966 पर तो आपको reply हैगी from FBR के whether your status is active or not so इस तरीके से भी आप check कर सकते हैं तो one thing is very important जो बंदा पहले दफार अपना text return submit कर रहा है तो उसका जो स्टेटस होगा वो as per rule of FBR March 20 अगले साल अगले माँ अगर इस दफार उस नहीं किया है तो उसका जो स्टेटस है वो March 2023 में जाके update होगा तो वो अपना status अगर check करना चाहे तो वो March 2023 में जाके check कर सकता है तो उसका status उस रकर change हो जाएगा वो active हो जाएगा अगर आपको आज का यह सेशन पसंद है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा थाएगा थाएगा